हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अगर आपके फ़ोन में डायल पैड वर्क नहीं कर रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही करें, इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कैसे सही करें। यहाँ पर दो तरीके हैं इसे सॉल्व करने के, तो वीडियो ध्यान से देखते रहिए। पहला तरीका, फ़ोन की सेटिंग्स में जाएं, एप्लीकेशन मैनेजर यानी ऐप्स में जाएं, सी ऑल 65 ऐप्स, मतलब यहाँ पर जितनी भी ऐप्स होगी इस पर जाएं, फ़ोन नाम की ऐप होगी तो आप उसे ढूंढ लें। ये रहा हमारा डायलर, इसे ओपन कर लें एंड यहाँ पर आपको स्टोरेज पे जाना है और यहाँ से इसका clear cache and clear storage करना है। कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा, डोंट वरी, ठीक है। यहाँ से बैक आएँ। अब यहाँ पर चेक करें आपकी डायलर से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम थी वो सही हुई है या फिर नहीं। अगर अभी भी सही नहीं हुई है तो यहाँ पर आपको दूसरा स्टेप अपनाना है, दूसरा तरीका फॉलो करना है। उसके लिए सिंपली प्ले स्टोर में जाएं, इस ऐप को आपको इंस्टॉल करना है। बहुत छोटी सी एप्लीकेशन है, इसका नाम है इजी फ़ोन डायलर। इसे इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल होने के बाद इसे ओपन करें, यहाँ पर गेट स्टार्टेड पे क्लिक करें, कंटिन्यू करें, परमिशन को एक्सेप्ट करें, अलाउ करें, एक्सेप्ट करें, अलाउ करें और यहाँ पर आप इजी डायलर सेट कर दें और सेट एज डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर दें। बस यहाँ पर अब हो गया आपका काम। यहाँ से और अब यहाँ से आप इसे कट कर दें, यहाँ से आप इसे रिमूव कर दें और ये वाला डायलर यहाँ पर लेके आ जाए या यहाँ पर ये डायलर आ जाएगा ऑटोमेटिक। इस पर क्लिक करें, यहाँ पर आपको आपके सारे नंबर्स कॉल्स दिख जाएंगे। यहाँ पर आप किसी का भी नंबर डायल यहाँ से कर सकते हैं, किसी को भी कॉल यहाँ से कर सकते हैं।